खुदाई करते समय वह फावड़ा मूर्ति के पेट पर लग गया और उस पेट में से एक लाल रंग का द्रव्य बहने लगा, तरल पदार्थ बहने लगा। जब देखा तो तरल पदार्थ वो खून था। लोगों को बहुत ही आश्चर्य हुआ और उन्होंने उस मूर्ति को वहीं पहाड़ी पर स्थित कर दिया और वहाँ भगवान का मंदिर बनवा दिया। भारत में ऐसे कई मंदिर हैं जिनमें अक्सर चमत्कार देखे गए हैं। ऐसा ही एक मंदिर दक्षिण भारत में तेलंगाना शहर में वारंगल क्षेत्र में है, जो कि एक पहाड़ी के ऊपर नरसिंह देव का मंदिर है। कहते हैं किसी समय इस पहाड़ की खुदाई हो रही थी तो उस खुदाई करते समय एक मूर्ति निकली जो कि नरसिंह देव की थी। खुदाई करते समय वह फावड़ा मूर्ति के पेट पर लग गया और उस पेट में से एक लाल रंग का द्रव्य बहने लगा, तरल पदार्थ बहने लगा। जब देखा तो तरल पदार्थ वो खून था। लोग लोगों को बहुत ही आश्चर्य हुआ और उन्होंने उस मूर्ति को वहीं पहाड़ी पर स्थित कर दिया और वहाँ भगवान का मंदिर बनवा दिया। कहते हैं कि उस मंदिर के पुजारी आज भी हल्दी का लेप चढ़ाते हैं, हल्दी नरसिंह देव पे चढ़ाते हैं ताकि उनका घाव ठीक हो जाए और हल्दी का प्रसाद ही भक्तों को दिया जाता है। मंदिर के अंदर किसी को भी जाने की अनुमति नहीं दी जाती, केवल आप बाहर से ही मंदिर में नरसिंह देव भगवान के दर्शन कर सकते हैं। कहते हैं कि उस मूर्ति में एक खासियत है, जैसे कि इंसानी शरीर होता है, इंसानों का शरीर होता है, ऐसा ही उस मूर्ति का शरीर भी है। यदि आप उस मूर्ति को कहीं से भी दबाते हैं तो इंसानों की तरह ही वह हिस्सा दब जाता है, अंदर की ओर दबता है, जैसे कि इंसानों का दबता है। यह चमत्कार अपने आप में किसी बात से कम नहीं है। लोग बाग इस चमत्कार को देखने दूर दूर से आते हैं, उस मूर्ति के दर्शन करते हैं जो कि बिल्कुल इंसानी शरीर जैसा दिखता है।